हनुमान श्री राम जय श्री राम जय श्री राम
रामचंद्र की जय, सियापति रामचंद्र की जय, जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय
वीर बजरंगे, जय वीर बजरंगे।
साल 2024 22 जनवरी के दिन का बेसब्री से हर देशवासियों को इंतजार है, क्योंकि इस दिन महापर्व के रूप में Ayodhya महापर्व यानी कि भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का ये दिन है, ये मनाया जाएगा। हजारों साल से इंतजार इस दिन का हो रहा था, क्योंकि भगवान श्री राम की pran pratistha 22 जनवरी को होनी है। हर किसी को जिम्मेदारी है, हर किसी को तैयारी के लिए लगा हुआ है, क्योंकि 22 जनवरी का दिन है ही इतना खास। कुछ लोग हैं, उनसे जानते हैं कि किस तरीके की तैयारियां यहाँ पर उन्होंने कर रखी हैं। आपका नाम जानेंगे।
नवीन प्रजापति, राम भक्त।
नवीन जी, बताइए किस तरीके की आप 22 जनवरी को लेकर आप तैयारी कर रहे हैं?
मैं बताऊं आपको, 15 अगस्त 1947, 200 साल की आज़ादी है। 200 साल के संघर्ष के बाद, अंग्रेजों से संघर्ष के बाद में हम लोगों को 15 अगस्त 1947 को आज़ादी मिली। वह हमारे लिए ऐतिहासिक है। उसी प्रकार 500 साल की मुगलों से लड़ाई के बाद में 70 साल देश के अंदर भगवान श्री राम का कोर्ट में मुकदमा चलने के बाद 22 जनवरी को रामचंद्र जी का pran pratistha का कार्यक्रम हो रहा है Ayodhya में। तो ये बहुत ही ऐतिहासिक दिन है। जिस प्रकार से 15 अगस्त का ऐतिहासिक दिन है, ऐसे ही 22 जनवरी का भारतवर्ष के लिए बहुत बड़ा ऐतिहासिक दिन है। और इस दिन प्रत्येक राम भक्त के अंदर उत्साह है, उमंग है। संगठन की तरफ से भी और हिंदू समाज की तरफ से भी लोगों को अक्षत आए हुए हैं, घर घर लोगों को निमंत्रण दिया जा रहा है, दीपक घर घर बांटे जा रहे हैं, लोगों को मिठाइयाँ बांटने के लिए बोला गया है। लोगों दीपावली जिस प्रकार मनाते हैं, घरों में अपने रंग रोगन करते हैं,
वैसे ही 22 जनवरी को ये मनाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से दिवाली का पर्व है, यह भी महापर्व है। 22 जनवरी में Ayodhya का महापर्व है। आप बताइए आपकी क्या भूमिका रहेगी?
मेरा घर घर ध्वज का कार्यक्रम है, मिठाई बांटने का कार्यक्रम है, चौराहों को सजाने का कार्यक्रम है, घर बस्ती सब जगह
चौराहे को सजाया जाएगा, हर घर मिठाई पहुंचेगी। आप बताइए कितना खास दिन है ये?
जो बहुत खास दिन है ये राम भक्तों के लिए। पूरे देश में हर चौराहे पे सजावट होना चाहिए, घर घर दिया बत्ती जलना चाहिए।
बिल्कुल सजावट होनी चाहिए। आप बताइए कितना खास दिन है?
मैं भैया सागर चौहान, ये हमारे देश के लिए बहुत ही ऐतिहासिक रूप में मनाए जाने के लिए कार्यक्रम के लिए बहुत अच्छा दिन है और इस पावन अवसर पर हम घर घर मिठाइयाँ पहुँचाने का, वितरण करने का, झंडे घर घर झंडे पहुँचाने का कार्यक्रम करेंगे।
बिल्कुल, देखिए हर घर झंडा, हर घर मिठाई, हर घर दीपक पहुंचाने का काम हर राम भक्त करेगा। आप बताइए, अपना नाम बताइए।
संजय जाट, rambhakt.
संजय जी, ये बताइए कि आपकी क्या भूमिका रहेगी?
मुगल आक्रांताओं के लंबी लड़ाई के बाद आज जिस तरीके से 22 जनवरी को यह उद्घाटन का दिन हमें मिला है, निश्चित तौर पर जितने भी कार सेवक इसमें शहीद हुए हैं उन कार सेवकों को शहीद सच्ची श्रद्धांजलि मेरे ख्याल से अर्पित की गई है और उनकी श्रद्धांजलि निश्चित तौर पर हर राम भक्त बहुत जोर शोर से देगा और मनाएगा। हर चौराहे पर घर घर जाकर चावल बांटने का काम, ध्वज लगाने का काम, मिठाई बांटने का काम और माने जिस तरीके से एक गिलहरी एक छोटा सा मट्टी डाल डालकर अपने काम को अंजाम दे रहा था, मुझे लगता है भारतवर्ष के प्रत्येक कार सेवक, प्रत्येक राम भक्त को ये शुभ अवसर मिला है कि जिस तरीके गिलहरी ने मिट्टी डाली है उसी प्रकार अपने घर को, बंगलों को, कॉलोनी को, सड़क को, पूरे आगरा को, पूरे ताजनगरी को नहीं बल्कि पूरे देश उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोग अपनी आंखों से जीते जागते आंखों से हम स्वरूप देना चाह रहे हैं।
सजाने का काम
विक्रमादित्य जैसे हमारे इसमें शहीद हुए, लड़ाई लड़ी उन्होंने, और आज हम परम सौभाग्य है, मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ योगी मोदी जी को कि कम से कम उनके प्रयास से आज हम अपनी आंखों से अपने भव्य मंदिर राम मंदिर के स्वप्न का देखने का दीदार कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल दीदार कर रहे हैं। देखिए यहाँ हर ram bhakt तैयार है कि कब 22 जनवरी आएगी और कब गिलहरी की तरह जैसे जो राम सेतु पुल में जो लंका जाने के लिए जो पुल बनाया जा रहा था उसमें गिलहरी ने अपना रोल किया था और कह सकते हैं किरदार निभाया था। भगवान श्री राम उसको देखकर मनी मन मुस्कुराए थे। उसी तरीके से हर राम भक्त ये चाहता है कि मैं भी हर घर मिठाई दूं, दीपक दूं, हर चौराहे को सजाऊं, आपने आगरा को सजाऊं। वैसे तो पूरा देश के लिए ही बहुत ही बड़ा दिन है। आप बताइए कितनी उत्साहित है इस दिन के लिए?
इस दिन के लिए बहुत बहुत बढ़िया दिन है। दीपावली का जैसा महोत्सव मनाएंगे, घर।
दीपावली के जैसा महोत्सव मनाएंगे। हर आगरावासी, हर प्रदेशवासी, हर देशवासी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास दिन है, क्योंकि 22 जनवरी को पूरा देश राममय हो जाएगा और भगवान श्री राम की pran pratistha का दिन है। और कह सकते हैं कि लोग Ayodhya ना पहुंच पाए, लेकिन सभी लोगों का पहुंचना तो मुमकिन नहीं हो पाता, लेकिन बिल्कुल देखिए जय श्री राम, जय श्री राम, सिर्फ जय श्री राम, क्योंकि उस दिन 22 जनवरी को जय श्री राम, जय श्री राम और सिर्फ जय श्री राम महापर्व मनाया जाएगा। Shiv Kumar, news 18 Agra.